आगरा में सरवाधेत लोग प्रिये चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें महिला थाने में टूटे परिवारों को जोड़ने का कारे किया जा रहा है प्रभारी निरिक्षक महिला थाना अलका ठाकूर के साथ महिला हेल्प टैस्क पर पती पत्नी के बीच काउंसलिंग करा परिवार जोड़े जा रहे हैं इंस्पेक्टर अलका ठाकुर का कहना है कि जन्वरी से अब तक आये 437 प्रातना पत्र दे कर शिकायत की गई थी जिसमें 160 पती पतनी का समझोता करा दिया गया है अबी तक जन्वरी से लेके अभी तक 437 फायृ करीवाई हैं जिसमें कि 160 प्रकरण ऐसे हैं जिसमें कांसलिंग के बाद समझोता हो गया है और 21 प्रकरण वो हैं जिनमें समझोता नहीं हो पाया तो उसमें FIR लौज हुई है और 222 प्रकरण ऐसे हैं जिसमें कि दोनों पक्षों का किसी वी वाला वाला माध्यम से मतबनों ने गुस्सा गुस्सी में दे दिया application लेकिन फिर उनका आपस में ही compromise हो गया प्रभारी निरक्षक महिला थाना अलका ठाकूर का कहना है कि थाने में शिकायत करने के बाद 222 दंपतियों ने अपने स्वेच्छा से समझोता किया है जबकि 34 मामलों में काउंसिलिंग चल रही है मुबाईल और पती-पत्नी के शक करने पर परिवार तूटने के गगार पर पहुंच रहे हैं थोड़ा तो यह है कि मुबाईल भी है थोड़ा एक कारण मुबाईल भी है दूसरा कारण यह है कि अभी कोरोणा की वज़े से शराब पी रहा है वो भी कारण है शराब के कारण भी जगड़ा हो रहा है तो इस तरीके के प्रकरण है कुछ में यह है कि सस्राल वालों की तरफ से गलतियां तो कहीं कहीं हैं ही थोड़ी बहुत जिनको हम लोग बाचीत करने के बाद सुल्जा देते हैं दोनों पक्षों को समझा करके शराब पीकर घर आने पर पती पत्नी के बीच जगड़ा होने से भी संबंदों में दरार आ रही है महिला थाने में प्रातना पत्र लेकर पहले समझोता कराने का प्रयास किया जाता है पती पत्नी को वेठा कर काउंसलिंग कराई जाती है जिससे आपसी सामंजस से बना रहे इसके बावजूद भी समझोता ना होने पर मुकदमा दर्ज किया जाता है सी नियूस के लिए मैं शर्मा की रिपोर्ट